अरे आपको तो लालु यादफ कितना कुटबाये थ shareholders है ना लालु यादफ जी को लालु यादफ जी के गुंडों ने किस तरह नितीश कभारजी को पीठने का काम किया था ये उनको याद करना चीह कलब है ये बिहार की जंता का संकलब है 28 साल से मुखमंत्री है जन्ता ने टाई कर लिया कर आपको उठाड़ कर त्रेक देना है लालू जी से मिल जाईये किसी से मिल जाईये राहूल गांपछिसे मिल जाईये जन्ता जब संकत्व ले चुकी है बारतिये जंदकाप पाटी के नितरित में आपको उखाळ कर फेकना है और आप कर रहे हैं अरे आपको तो लालु यादब किदना कुटबाये थे याद है ना गरोल में लालु यादब जी के गुंडों ने किस तरह नितीश कुमार जी को पीटने का काम किया था ये उनको अब किसके हुए लालु प्रजाजी के बेटे के लालु प्रजाजी को बेटा को उत्राधिकारी माना आप मानते रहिए बिहार की जंता इसका हिसाब करना अचानक से आप पर हमला आपके पज़बार पर हमला देखिए यह लोग बैकवर्ट फॉर्वर्ट करना चाहते थे लालु यादब को मैंने कहा कि लालु यादब कैंसर है राजनीव के उनको उकाड़ कर फेकने काम काम भाजपा करेगी अब नितीज जी को लग रहा है कि बैकवर्ट फॉर्वर्ड नहीं हो पाए अरे बिहार की जंता क्ताई कर चुकी है नितीज बाबू नरेंद मोदी जी मेरे पिता जी से 20 साल छोटे नितीज कुमार जी हाफपट पहिंते होंगे जब मेरे पिता जी देश के लिए सेना का काम कर रहे से तीनो युद लड़ा है और तीनो युद लड़कर देश की राजनीत में आने का काम क्या और लवकुस का समीकरण बनाकर सारा लोग जानता ह कि लब कुछ समाज ने नितीज कुमार को आगे पहुचाया और नितीज कुमार क्या सम्मान देंगे नितीज कुमार को देने की हैसियत है क्या नितीज कुमार क्या देंगे नितीज कुमार को जनता ने दिया और जनता ही उनको उखाल कर फेक देगे